जय हिंद, स्वागत करता हूँ आप सभी की हमारे अपने यूट्यूब चैनल soldiersarmytayari पर। तो आज की क्लास में जो है हम सब देखिए सोल्जर जीडी का पेपर करेंगे, जो कि है देखो आपका जोरहट सिलचर का। ये ड्यूरेशन 60 मिनट जो बेसिक डिटेल्स होती हैं वही दी गई है। मैक्सिमम मार्क्स 100, पासिंग मार्क्स 35। आप सब भी जानते हो कि ये बेसिक सी जानकारियाँ दी जाती हैं। तो आज जो हमारा पेपर रहेगा जोरहट का, जो कि आपका सोल्जर जीडी का, सभी क्लास के एंड तक जरूर जरूर बने रहेंगे। पेपर जो है बिल्कुल ओरिजिनल है, सभी क्लास के एंड तक जरूर बने रहें। जल्दी से क्लास को शेयर करिए अपने और भी फ्रेंड्स के साथ। जो भी क्लास अटेंड कर रहे हो सभी को लाइक बटन जरूर प्रेस कर दें। उसके साथ साथ जो भी हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर सेट कर दीजिएगा। और एक बात कि सभी हमारी क्लासेज की Routine जरूर याद रखें। रोज़ दोपहर 1 बजे जो है आपका देखो इंडियन आर्मी का जीके जीएस का क्लास आता है, एंड रोज़ शाम 7 बजे जो है आपका इंडियन आर्मी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का क्लास आता है। तो आप सभी हमारे इन दोनों क्लासेज में हमारे साथ जरूर जुड़ें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को क्वेश्चन नंबर 1 के साथ। क्वेश्चन नंबर 1 में सेक्शन ए है देखो आपका, जिसमें कि आपके जनरल नॉलेज के क्वेश्चन हैं। क्वेश्चन नंबर 1 टू 15, सामान्य ज्ञान प्रश्न क्रमांक 1 से 15 तक ये जो हमें देखने को मिलेंगे। क्या दिया हुआ है देखो, on which date international day of non non violence is is observed. अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस बताना है। 23 मार्च को, 10 दिसंबर को, 2 अक्टूबर को या फिर 30 जनवरी को कब मनाया जाता है, ये जो है आप सबको यहाँ पे बतानी है। चलिए बताने की कोशिश कीजिएगा कि जो अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस है वो कब मनाते हैं, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस बताना है। तो जो अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस है वो देखो मनाया जाता है 2 अक्टूबर को। क्या होगा राइट आंसर? तो 2 अक्टूबर, 2 अक्टूबर को जो है देखिए अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि है यहाँ पे देखो, Fatehpur Sikri was built by which ruler. Fatehpur Sikri किस शासक द्वारा बनवाया गया था? शाहजहां, अकबर, हुमायूं या फिर बाबर। किस शासक ने जो है देखो आपका बनवाया था फतेहपुर सीकरी, ये जो है आप सबको यहाँ पे बताना है। तो देखिए फतेहपुर सीकरी का जो निर्माण है ये करवाया था अकबर ने। किसने करवाया था? तो अकबर के द्वारा जो है फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि देखो यहाँ पे आपका दिया हुआ है, ये है आपका who among the following was known as lady with the lamp. निम्नलिखित में से किससे लेडी विद द लैंप नाम से जाना जाता है? इंदिरा गांधी, फ्लोरिंग नाइटेंगल, सरोजनी नायडू या फिर एनी बेसेंट। किसे जो है देखो आपको जाना जाता है लेडी विद द लैंप के नाम से, ये जो है आप सभी को यहाँ पे बतानी है। देखिए मैं भी समझ रहा हूँ कि आज जो है आप सबको थोड़ा सा पेपर का क्वालिटी कम लग रहा होगा, पर ऐसे ही मुझे भेजा गया है तो इसमें मैं भी कुछ नहीं कर सकता हूँ। आप सब आज का अपना वीडियो का क्वालिटी जरूर बढ़ा ले, क्लास का उससे थोड़ा इंक्रीज कर ले, फोर एटी पी तक आज क्लास जरूर अटेंड करिए, जिससे आपको और क्लियर नजर आएगा पेपर देखने में। तो देखिए लेडी विद द लैंप के नाम से किसे जाना जाता है? तो लेडी विद द लैंप के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है फ्लोरिंग नाइट एंगल। जो फ्लोरिंग नाइट एंगल है इन्हें देखो लेडी विद द लैंप के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि है यहाँ पे देखो आपका Indian currency notes are printed in which city. भारतीय नकद मुद्रा के नोट किस शहर में छपते हैं? नागपुर, नई दिल्ली, नासिक या फिर मुंबई। किस शहर में जो है देखो भारतीय नकद मुद्रा के नोट जो है छपते हैं, ये जो है आप सबको यहाँ पे बताना है। तो देखिए भारतीय नकद मुद्रा के नोट जो है ऑप्शन नंबर सी नासिक में छपती है। क्या हो गया राइट आंसर? तो सी नासिक।
नासिक में जो है देखो आपकी नोट छपते हैं भारतीय नकद मुद्रा के। और एक जगह पे छपती है जो कि आपकी देवास है, देवास दिया नहीं है, याद रखिएगा नासिक और देवास दो जगहों पर जो है भारतीय नकद मुद्रा के नोट जो है वो छपते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं जो कि दिया हुआ है यहाँ पर देखिए आपका, ये दिया हुआ है where is the headquarter of UNO located, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? न्यूयॉर्क, स्विट्जरलैंड, पेरिस या फिर आपकी जिनेवा। कहाँ पर जो है देखो आपका संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय स्थित है, यह जो है आप सभी को यहाँ पे बतानी है। तो देखिए जो संयुक्त राष्ट्र संघ है उसका जो मुख्यालय है कहाँ पे है, तो ये आपकी स्थित है न्यूयॉर्क में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए न्यूयॉर्क। जो संयुक्त राष्ट्र संघ है इसका मुख्यालय देखो आपका न्यूयॉर्क में जो है स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन जो कि देखो यहाँ पर आपका दिया हुआ है, in which year the third battle of Panipat was fought. Panipat का तीसरा युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? सत्रह सौ उनतालीस, सत्रह सौ इकसठ, सत्रह सौ सात या फिर सत्रह सौ सत्तावन। कब जो है देखो आपका पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था, ये जो है आप सबको यहाँ पे बतानी है। मैंने आपको अनेकों बार बताया है कि पानीपत का जो फर्स्ट बैटल है एंड पानीपत का जो थर्ड बैटल है, ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे आपको अपने इंडियन आर्मी के पेपर में क्वेश्चंस देखने को जरूर मिलेंगे ओरिजिनल पेपर में। देखिए यहाँ पे भी दिया गया है। तो पानीपत का जो तीसरा युद्ध है वो देखिए लड़ा गया था सत्रह सौ इकसठ में, ध्यान में रखिएगा कब लड़ा गया था, तो सत्रह सौ इकसठ में लड़ा गया था। किसके किसके बीच लड़ा गया था, तो ये भी ध्यान में रखना, ये लड़ा गया था देखो आपका मराठा एवं अब्दाली के बीच में, मराठा एवं जो है अहमद शाह अब्दाली के बीच जो है ये लड़ा गया था, सभी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। मराठा एवं अहमद शाह अब्दाली के बीच में, जिसमें विजयी जो है आपका अहमद शाह अब्दाली हो गया था, ठीक है। बहुत बार ये क्वेश्चन आया है, आप सब जानते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि है यहाँ पे देखो आपका ये दिया हुआ है, who was the founder of Brahmo Samaj. Brahmo Samaj की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? किसने की थी? दयानंद सरस्वती ने, राजा राम मोहन रॉय ने, ज्योतिबाई फुले ने या फिर स्वामी विवेकानंद ने। किसके द्वारा जो है ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी, ये जो है आप सभी को यहाँ पे बताना है। तो चलिए जल्दी से आंसर करिए और बताइए जरा कि जो ब्रह्म समाज है उसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में जो है आपका राजा राममोहन रॉय दिया हुआ और यही होगा राइट आंसर। राजा राममोहन रॉय जो है इनके द्वारा देखिए ब्रह्म समाज की स्थापना जो है की गई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है, who among the following is often referred to as black pearl. निम्न में से किसे अक्सर ब्लैक पर्ल कहकर भी संबोधित किया जाता है? किसे किया जाता है यहाँ पे देखो आपका मैराडोना को, पेले को, सेरेना विलियम्स को या फिर वीनस विलियम्स को। किसे जो है आपका ब्लैक पर्ल के नाम से जाना जाता है, ब्लैक पर्ल कह के भी पुकारा जाता है, ये जो है आप सबको यहाँ पे बताना है। तो देखिए ब्लैक पर्ल के नाम से जो है पेले को जाना जाता है। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी पेले। जो पेले हैं इन्हें देखिए ब्लैक पर्ल के नाम से भी जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि यहाँ पर देखो आपका दिया हुआ है, ये है आपका who was the author of the book my experiment with truth. My experiment with truth पुस्तक के लेखक कौन थे?
यहाँ पे देखो दिया हुआ है Govind Ballabh Pant, option number B में है Maulana Abul Kalam Azad, option number C में है खाद अली बेग, या फिर देखो नेक्स्ट में है आपका यहाँ पे कि महात्मा गांधी। किसके द्वारा जो है देखो आपका लिखा गया था my experiment with truth book, ये जो है आपको यहाँ पे बताना है। ऑप्शन नंबर डी में महात्मा गांधी दिए हुए हैं। तो देखिए महात्मा गांधी जी के द्वारा ही जो है लिखा गया था माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ नामक पुस्तक। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी महात्मा गांधी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पे देखो आपकी दी हुई है, यह है आपका कि यहाँ, यहाँ पे दिया है upper house of the Indian parliament is known as the, भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है? विधानसभा, विधान परिषद, लोकसभा या फिर देखो राज्यसभा। विधानसभा बताना है कि भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी में लोकसभा है, ऑप्शन नंबर डी में राज्यसभा है, बी में आपका विधान परिषद है, सी में जो है विधानसभा है। किस नाम से जानते हैं आपका देखो भारतीय संसद के ऊपरी सदन को, ये जो है आप सबको यहाँ पे बताना है। तो देखिए भारतीय संसद के ऊपरी सदन को जो है राज्यसभा के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका बिल्कुल सही होगा। डी में जो है आपका राज्यसभा दिया हुआ है, राज्यसभा के नाम से जो है भारतीय संसद के ऊपरी सदन को जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। तो देखो ये जो पेपर है थोड़ा सा मिस अरेंज हुआ है, ये पेपर थोड़ा सा मिस अरेंज हुआ है, तो इसको थोड़ा मैं लेके चलता हूँ। आपका क्वेश्चन नंबर टेन तक हो गया था, क्वेश्चन नंबर इलेवन से जो है हमें देखना है। इलेवन नंबर दिया हुआ है देखो आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है ये देखो आपका क्या दिया हुआ है, यह है आपका यहाँ पे देखो where is gateway of India located, gateway of India कहाँ स्थित है? लखनऊ, दिल्ली, बंगलुरु या फिर मुंबई। कहाँ पर जो है देखो आपका गेटवे ऑफ इंडिया स्थित है, ये जो है आप सबको यहाँ पे बतानी है। तो देखिए गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पे है, तो जो गेटवे ऑफ इंडिया है वो आपका मुंबई में है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी मुंबई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि है यहाँ पे देखो आपका ये दिया हुआ है, in India election of Lok Sabha are held after every year. Bharat में लोकसभा के चुनाव कितने वर्षों बाद कराए जाते हैं? ऑप्शन नंबर ए में पाँच वर्ष है, बी में चार वर्ष है, सी में तीन वर्ष है, डी में छः वर्ष है। ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है पाँच वर्ष, बी दिया हुआ है चार वर्ष, सी दिया हुआ है तीन वर्ष और डी दिया हुआ है छः वर्ष। तो देखिए भारतीय लोकसभा के चुनाव जो है ये होते हैं आपके पाँच वर्षों में। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए फाइव ईयर्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है, यह है आपका कि which of the following, which of the following rivers organised from Amarkantak. निम्नलिखित में से कौन सी नदी अमर नदी का उद्गम स्थल अमरकंटक है? कौन सा है यहाँ पे देखो सोन, गोदावरी, नर्मदा या फिर महानदी। किस नदी का उद्गम स्थान जो है अमरकंटक है, ये जो है आप सबको यहाँ पे बताना है। मैंने आप सबको नदी वाला क्वेश्चन जो है दो दो बार करवा दिया है, अब आप सबकी बताने की बारी भी है, सबको बताइएगा। ये क्वेश्चन जो है मैं आप सबके लिए आज का होमवर्क दे रहा हूँ, ठीक है। सबको बताना है कि किस नदी का उद्गम जो है अमरकंटक से होता है, सोन नदी का, गोदावरी नदी का, नर्मदा नदी का या फिर महानदी का। तो ये क्वेश्चन आपके लिए आज का होमवर्क है, सबको इसका आंसर जरूर बताइएगा। अभी मत बताइए, जो आपको कमेंट बॉक्स दिख रहा है उसमें बताइए, लाइव चैट में कोई मत बताइए, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा जो आपका होमवर्क रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है कि who appoints attorney general of India, Bharat के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल या फिर आपके प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति या फिर उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश।
किसके द्वारा जो है देखो भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति की जाती है, ये जो है आप सभी को यहाँ पे बतानी है। तो देखिए भारत के अटॉर्नी जनरल की जो नियुक्ति है वो कौन करते हैं, तो वो करते हैं राष्ट्रपति। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के द्वारा जो है भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति की जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है, ये है which place is known as the roof of the world. Roof of the world के नाम से किस स्थान को कहा जाता है, जाना जाता है? अरुणाचल प्रदेश, अलास्का, तिब्बत या फिर आपकी चीन। ऑप्शन नंबर सी में तिब्बत दी हुई है। चलिए बताने की कोशिश कीजिएगा आप सभी कि रूफ ऑफ द वर्ल्ड के नाम से जो है किस स्थान को जाना जाता है, किसे जो है रूफ ऑफ द वर्ल्ड बोला जाता है। तो देखिए रूफ ऑफ द वर्ल्ड जो है ये बोला जाता है तिब्बत को। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी तिब्बत। जो तिब्बत है इसे रूफ ऑफ द वर्ल्ड के रूप में भी जाना जाता है। चलिए तो आपकी देखो यहाँ पे फिफ्टीन जीके के क्वेश्चन हो चुके हैं, ठीक है। अभी और क्वेश्चन हैं आगे, फिफ्टीन और क्वेश्चन हैं जो कि आपके जीएस सेक्शन के होंगे। तो चलिए देखते हैं जनरल साइंस के क्वेश्चन, सामान्य विज्ञान के। ये यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है सेक्शन बी है, जिसमें कि आपके general science question number sixteen to thirty, सामान्य विज्ञान प्रश्न क्रमांक सोलह से तीस तक। क्या दिया हुआ है देखो, the disease caused by the bite of a mad dog is called. पागल कुत्ते के काटने से कौन सी बीमारी होती है? रेबीज, मलेरिया, हैजा या डेंगू। पागल कुत्ता जब काटता है तो उसके काटने से कौन सी बीमारी होती है, ये जो है आप सबको यहाँ पे बतानी है। तो चलिए आंसर करिए सब कोई और जल्दी से बताइए, पागल कुत्ते के काटने से कौन सी बीमारी होती है? तो पागल कुत्ते के काटने से देखो रेबीज नामक रोग होता है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए रेबीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है, ये है आपका कि main organ of main organ of respiratory system is in human body is, मनुष्य के शरीर का मुख्य श्वसन अंग कौन सा है? गुर्दा, त्वचा, फेफड़ा या फिर हृदय। मनुष्य के शरीर का मुख्य श्वसन अंग कौन सा है, ये जो है आप सबको यहाँ पे बताना है। चलिए आंसर कीजिए, बहुत ईजी क्वेश्चन है मेरे अनुसार और आप सब बता दोगे। तो देखिए मानव के, मनुष्य के शरीर का जो मुख्य श्वसन अंग है वो कौन है? तो वो है आपका फेफड़ा। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी फेफड़ा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि यहाँ पर देखो आपका दिया हुआ है, ये है आपका after digestion protein is converted into, पाचन के पश्चात प्रोटीन किसमें परिवर्तित होता है? ग्लूकोज में, वसा में, एमिनो एसिड में या फिर आपकी सुक्रोज में। पाचन के पश्चात जो है हमारा जो प्रोटीन है हमारे शरीर में वो किसमें परिवर्तित होता है, ये जो है आपको यहाँ पे बताना है। चलिए आंसर कीजिएगा सभी। तो देखिए पाचन के पश्चात जो प्रोटीन है वो परिवर्तित हो जाता है एमिनो एसिड में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी, पाचन के पश्चात जो प्रोटीन है वो, वो एमिनो एसिड में परिवर्तित हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है maximum photosynthesis takes place in, प्रकाश संश्लेषण में अधिकतम होता है, नीले प्रकाश में, बैगनी प्रकाश में, हरे प्रकाश में या फिर श्वेत प्रकाश में। किसमें जो है देखो प्रकाश संश्लेषण सबसे अधिक होता है, ये जो है आप सभी को यहाँ पे बताना है। चार ऑप्शन है आपके पास। ऑप्शन नंबर ए में नीला प्रकाश है, ऑप्शन नंबर बी में बैगनी प्रकाश है, ऑप्शन नंबर सी में हरा प्रकाश है, ऑप्शन नंबर डी में श्वेत प्रकाश है। तो एक चीज नोट करिएगा, देखिए प्रकाश संश्लेषण जो सबसे अधिक होता है वो होता है लाल प्रकाश में। रेड लाइट में जो प्रकाश संश्लेषण है वो सबसे अधिक होता है लाल प्रकाश में।
लेकिन यहाँ पर आपको रेड लाइट ऑप्शन मिला नहीं है, ठीक है, रेड लाइट आपको ऑप्शन मिला नहीं है। तो इस प्रकार आपका जो राइट आंसर है ना वो वॉयलेट, वो हो जाएगी आपकी वायलेट लाइट, मतलब कि बैगनी प्रकाश। क्यों? क्योंकि देखो पहले नंबर पर जो आता है जिसमें प्रकाश संश्लेषण सबसे अधिक होता है वो है लाल, फिर जो दूसरे नंबर पर आता है जिसमें, जिसमें प्रकाश संश्लेषण सबसे अधिक होता है वो है आपका बैगनी रंग। तो याद रखिएगा इस प्रकार क्या हो जाएगा, तो बी बैगनी, ठीक है। कुछ लोग हरा बोलते हैं पर हरा से पहले बैगनी आता है, ध्यान में रखिएगा। सेकेंड नंबर पर बैगनी होता है, तो राइट आंसर क्या हो गया, बैगनी प्रकाश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है typhoid, typhoid is caused by, typhoid किसके कारण होता है? वायरस के कारण, बैक्टीरिया के कारण, प्रोटीन के कारण या फिर प्रोटोजोआ के कारण। जो आपकी टाइफाइड नामक बीमारी है वो किसके वजह से होती है, ये जो है आप सभी को यहाँ पे बतानी है। तो देखिए जो टाइफाइड है वो होता है आपका बैक्टीरिया की वजह से। क्या हो गया राइट आंसर, तो ऑप्शन बी। टाइफाइड किसके कारण होता है, तो जो टाइफाइड है वो बैक्टीरिया की वजह से जो है होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि दिया हुआ है यहाँ पे देखो आपका ये है, देखो the basic unit of the life is, जीवन की मूलभूत इकाई है। क्या है जीवन की मूलभूत इकाई? कोशिकांग, ऊतक, अंग या फिर कोशिका। ऑप्शन नंबर ए में कोशिकांग है, ऑप्शन नंबर बी में ऊतक है, ऑप्शन नंबर सी में अंग है या फिर ऑप्शन नंबर डी में कोशिका है, सेल है। तो देखिए the basic unit of the life is the cell, मतलब कि को जीवन की जो मूलभूत इकाई है वो कोशिका होती है। तो इस प्रकार आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी कोशिका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये देखो यहाँ पे आपको मिला हुआ है, ये दिया गया है कि द, क्या दिया हुआ है यहाँ पे देखो आपका, the properties of, the properties of rusting of iron is called. क्या दिया हुआ है देखो, दिया हुआ है कि the process of rusting of iron is called, लोहे की जंग लगने की प्रक्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है? द्रव्यमान कहलाती है, ऑक्सीकरण कहलाती है, अवशोषण कहलाती है या अवकरण कहलाती है। लोहे की जंग लगने की प्रक्रिया को किस नाम से जानते हैं, ये जो है आप सभी को यहाँ पे बताना है। तो देखिए लोहे की जंग लगने की जो प्रक्रिया है इसको ऑक्सीजन के नाम से जानते हैं, ऑक्सीडेशन के नाम से जानते हैं। राइट आंसर क्या होगा, तो ऑप्शन बी ऑक्सीकरण, ऑक्सीडेशन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22 हो गया आपका। चलिए अब जो है नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये पेपर थोड़ा सा मिस अरेंज हुआ था, इसको मैं क्वेश्चन नंबर 23 पे लेकर चलता हूँ। तो क्वेश्चन नंबर 23, ठीक है, वन मिनट मैं इसको सही कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 23 यहाँ देखो दी हुई है, यह है आपका देखो कि मेजर, यहाँ पे दिया देखो मेजर ऑफ फ्रीक्वेंसी is, आवृत्ति का मात्रक है। क्या होता है? मीटर, न्यूटन मीटर, सेकंड या फिर हर्ट्ज। आवृत्ति का मात्रक क्या है ये जो है आप सभी को यहाँ पे बतानी है। तो देखिए आवृत्ति का जो मात्रक है उसको हर्ट्ज के रूप में जानते हैं। क्या होगा राइट आंसर, तो ऑप्शन डी हर्ट्ज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है, ये है आपका देखो यहाँ पे क्या मिला है आपको कि which of the following is a non magnetic material, निम्न में से कौन एक अचुंबकीय धातु है? कोबाल्ट, निकेल, टीन या फिर लोहा। निम्न में से कौन सा जो है एक अचुंबकीय धातु है, ये जो है आप सभी को यहाँ पे बतानी है। तो देखिए निम्न में से जो एक अचुंबकीय धातु है वो आपका टीन होता है। क्या होगा राइट आंसर, तो ऑप्शन सी टीन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि दिया हुआ है यहाँ पे देखो आपका कि the red colour of human blood is due to, मनुष्य के शरीर का रक्त, मनुष्य के रक्त का रंग लाल किसके कारण होता है? इम्यूनोग्लोबिन ए में दिया हुआ है, बी में है हीमोग्लोबिन, सी में है हेप्टोग्लोबिन, डी में है मायोग्लोबिन। किसकी वजह से जो है देखो मनुष्य के रक्त का रंग जो है लाल होता है? तो देखिए मनुष्य के रक्त का जो लाल रंग है वो होता है हीमोग्लोबिन की वजह से। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी हीमोग्लोबिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि यहाँ पे देखो आपका क्वेश्चन नंबर 26 है। यहाँ पे देखो clouds floats in the atmosphere because of their, बादल वातावरण में इसलिए तैरते हैं क्योंकि कम दाब होता है, लो प्रेशर होता है, लो वेलोसिटी होती है, यहाँ पे दिया हुआ है देखो आपकी लो विसोसिटी होती है, या फिर देखो ऑप्शन नंबर सी में है लो डेंसिटी, कम घनत्व होता है, या फिर ऑप्शन नंबर डी में है देखो लो टेम्परेचर, कम ताप होता है। किस वजह से जो है बादल जो है वातावरण में तैरते हैं? तो देखिए जो बादल है वो वातावरण में इसलिए तैरते हैं क्योंकि उनमें जो है लो डेंसिटी, कम घनत्व होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे अब हम सब, जो कि यहाँ पे देखो आपका है question number 27, fish breathes through, मछली के द्वारा सांस लेती है, गलफड़ों के द्वारा, आंख के द्वारा, फेफड़ों के द्वारा या फिर स्किन, त्वचा के द्वारा। जो मछली है वो किसके द्वारा सांस लेती है, ये जो है आप सभी को यहाँ पे बताना है। चलिए सबको आंसर कीजिएगा कि जो मछली होती है वो किसके द्वारा सांस लेती है। तो ये तो सबको जान रहे हैं, कोई बड़ा क्वेश्चन है नहीं। मछली जो अपने गिल्स, फेफड़ों की वजह से जो है सांस लेती है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि यहाँ पे देखिए आपका दिया हुआ है, ये है आपका देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि LPG is a hydrocarbon consisting of a mixture of LPG cylinder, LPG cylinder में किन गैसों का मिश्रण पाया जाता है? मीथेन तथा ब्यूटेन, इथेन तथा प्रोपेन, प्रोपेन तथा ब्यूटेन या फिर इथेन तथा ब्यूटेन। एलपीजी सिलेंडर जो है उसमें किस गैस का मिश्रण होता है, ये जो है आप सभी को यहाँ पे बतानी है। चलिए सबको बताइएगा कि एलपीजी सिलेंडर में जो है किस, किस, किस गैस का मिश्रण होता है। तो देखिए जो एलपीजी सिलेंडर है उसमें जो है प्रोपेन तथा ब्यूटेन गैसों का मिश्रण होता है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी, प्रोपेन तथा ब्यूटेन गैस जो है इसका मिश्रण होता है आपका देखो एलपीजी में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर 29, 29 नंबर सवाल है आपका। ये क्या दिया हुआ है देखो कि the quantity of of blood in human body is, मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा कितनी होती है? चौदह परसेंट, एक परसेंट, सात परसेंट या फिर नब्बे परसेंट। मनुष्य के शरीर में जो है रक्त की मात्रा कितनी होती है, ये जो है आप सभी को यहाँ पे बताना है। तो चलिए जल्दी से आंसर कीजिए और बताइए जरा कि मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा कितनी होती है। तो देखिए मनुष्य के शरीर में जो रक्त की मात्रा है वो होता है कितना, तो वो होता है ऑप्शन नंबर सी सात परसेंट। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी सात परसेंट। अगर लीटर में आपसे बोल दे तो याद रखिएगा पाँच से छः लीटर के बीच में होता है, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि देखो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी है, ये दिया हुआ है one horse power equal to watt, एक horse power equal to watt, कितना वॉट होता है? छः सौ छियालीस वॉट, आठ सौ छियालीस वॉट, ऑप्शन नंबर सी में है सात सौ छियालीस वॉट, ऑप्शन नंबर डी में है पाँच सौ छियालीस वॉट. कितना वॉट जो है आपका होता है एक हॉर्स पावर में, ये जो है आप सभी को यहाँ पे बतानी है। तो चलिए जल्दी से आंसर कीजिए और बताइए कि एक हॉर्स पावर में जो है कितना वॉट होता है। तो देखिए जो एक हॉर्स पावर है उसमें कुल 746 वॉट होता है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी 746 वॉट, ठीक है। एक हॉर्स पावर में कितना वॉट होता है? तो आपका देखो कुल 746 वॉट जो है एक हॉर्स पावर में होता है। अभी तक जिन्होंने भी क्लास को लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक बटन प्रेस करिए, क्योंकि आपने पूरी की पूरी क्लास अटेंड कर ली और यदि लाइक बटन प्रेस नहीं किया है जल्दी से लाइक बटन प्रेस करिए। उसके साथ साथ शेयर करिए अपने और भी फ्रेंड्स के साथ। और जो भी हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए होंगे या जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर सेट कर दीजिएगा। तो चलिए आज की क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। थर्टी नंबर की क्वेश्चन आपकी हो चुकी है, जीके एंड जीएस जो है आपकी कंप्लीट हो चुकी है। एवरी डे हम लोग प्रीवियस ईयर में जो है जीके जीएस ही कवर अप करते हैं। तो आज का जो आपको थर्टी क्वेश्चन करवा दिया गया, सभी अपना स्कोर बताना मत भूलिएगा। सभी को अपना स्कोर जरूर बताना है, चाहे जो नए जुड़े हों या जो पुराने हों, किसी के थर्टी आउट ऑफ थर्टी गई होगी, सभी अपना स्कोर जरूर बताना कि आप सभी ने जो है कितने स्कोर किए आज की क्लास में, ठीक है। और उसके साथ साथ मैंने जो आपको होमवर्क दिया है कि किसकी, किस नदी के उद्गम जो है अमरकंटक से होती है, उसका भी आंसर सबको जरूर बताइएगा। आज का आपका होमवर्क है वो। तो चलिए सबको ही जरूर बताना कि थर्टी में से आपने कितने क्वेश्चन सही किए, उसके साथ साथ जो मैंने आपको होमवर्क दी उसका आंसर बताना कोई मत भूलिएगा। तो चलिए आज के क्लास को, आज के सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। अब सीधे आपसे मुलाकात होगी कल दोपहर एक बजे, जब आएगी आपकी इंडियन आर्मी के जीके जीएस की क्लास।